हेलो एवरीवन, Competitive Exam में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज इस वीडियो में हम आपके हमीरपुर चयन आयोग से जितनी पुरानी पोस्टें एडवर्टाइज हुई थी उनका एग्ज़ाम कब तक हो सकता है, आज इस वीडियो में हम देखेंगे। आज जो है न्यूज़पेपरों में एक कटिंग निकल कर आ रही है कि एग्ज़ाम की एजेंसी के लिए फिर होगा टेंडर। आपको पता होगा कि पिछली बार जो टेंडर हुआ था जिसमें कि लगभग दो कंपनियों ने ही अप्लाई किया था, तो टेंडर को जो है कैंसिल कर दिया गया था। अब फिर से जो है टेंडर की प्रक्रिया पूरी की जा रही है, जिसमें आपको पता है कि काफ़ी ज़्यादा समय लग रहा है और हिमाचल के युवा जो है काफ़ी हताश हो चुके हैं। पिछले दो सालों से लगभग हिमाचल में कोई भी क्लास थ्री का बड़ा एग्ज़ाम नहीं हुआ है। आपको पता था कि पहले जो है हर संडे को आपके एग्ज़ाम होते थे। आ, क्या ये फैसला सरकार का सही था कि हमीरपुर चयन आयोग को बंद करके लगभग पूरा स्टाफ वहाँ ख़त्म करके सारा प्रोसेस रोक दिया गया है और कंप्यूटर बेस्ड की ओर जो है हिमाचल बढ़ रहा है? क्या आपको लगता है कि हिमाचल अभी कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम के लिए तैयार है? तो जैसा कि आपको पता है कि एक एग्ज़ाम जो है जो कि HPRCA के द्वारा जो है किसी अदर एजेंसी से लिया गया है, एडिसिल, जो कि ओटीए का एग्ज़ाम है, जिसमें आपको पता होगा कि तीन मंथ होने के बाद भी अभी तक उसका रिजल्ट नहीं आ पाया है। तो आपको क्या लगता है कि क्या कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम जो है हिमाचल के लिए अभी सही है या जो है ओएमआर का भी ऑप्शन इसमें होना चाहिए? जब तक जो है कंप्यूटराइज सिस्टम कंप्लीट नहीं हो जाता तब तक जो है सरकार को ओएमआर पर ही एग्ज़ाम लेने चाहिए। तो जितने भी पेंडिंग एग्ज़ाम है सबसे पहले तो वो कंडक्ट करवाने चाहिए, जिसमें कि आपके जे ओ I T नौ सौ पैंसठ जो एडवर्टाइज़ हुआ था तो उसका एग्ज़ाम जो है सरकार को हाँ, करवाना चाहिए। आपको पता है कि हिमाचल में बेरोज़गारी काफ़ी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। पिछले दो सालों से कोई एग्ज़ाम ना होने के कारण जो है युवा जो है हताश हो चुके हैं, कई तो अपने जो है प्राइवेट सेक्टर की ओर भी चले गए हैं। तो आप देख सकते हैं कि आज के इसमें लिखा है कि चयन आयोग को कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के लिए चाहिए संस्था। तो यहाँ लिखा है कि राज्य चयन आयोग कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट परीक्षा लेने के लिए एजेंसी के चयन की ओर फिर टेंडर करना होगा। वित्त विभाग ने नॉमिनेशन के आधार पर एजेंसी लेने के प्रस्ताव को यह कहकर नकार दिया है कि राज्य चयन आयोग फाइनेंशियल रूल्स के हिसाब से ही चयन करे। वित्त विभाग की इस आपत्ति को कार्मिक विभाग ने आयोग को भेज दिया है। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट की एजेंसी तय करने के लिए राज्य चयन आयोग ने टेंडर किया था, जिसमें कि दो ही एजेंसियां जो है जो है ने टेंडर दिया था। इस कारण टेंडर को रद्द करना पड़ा है और इसके बाद जल्दी परीक्षाएँ लेने के आधार पर चयन आयोग नामित के जरिए टाटा कंसल्टेंसी सर्विस या टीसीएस को यह काम देने का सुझाव दिया था। कार्मिक विभाग ने यह फाइल वित्त विभाग की मंजूरी के लिए भेज दी है। हाँ, तो इसके बाद जो है जूनियर ऑफिस असिस्टेंट आठ सौ सत्रह का रिजल्ट निकाला गया है और इस भर्ती पोस्ट कोड नौ सौ उनतालीस नौ सौ तीन का रिजल्ट भी राज्य चयन आयोग को दिया गया है। तो आपको आपको पता होगा कि अभी जो है एक बड़ा रिजल्ट जो है HPRCA के द्वारा आया है, वो है जे ओ I T आठ सौ सत्रह का। इसके बाद आपको नौ सौ उनतालीस और नौ सौ तीन का रिजल्ट देखने को मिलेगा, लेकिन और जो काम जो है राजकीय चयन आयोग के पास बिल्कुल भी नहीं है।
और देख सकते हैं कि ओटीए का रिजल्ट भी फंसा हुआ है, क्योंकि जो है पैंतीस लाख रुपए जो है एडिसिल को नहीं दिए गए हैं। जब तक जो है उन्हें पेमेंट नहीं मिलेगी तब तक वो रिजल्ट नहीं देंगे। तो ये जो है स्थिति हिमाचल में चल रही है कि आ, कोई भी जो है एग्ज़ाम नहीं हो रहे हैं और सब कुछ जो है बंद पड़ा हुआ है और कब तक ये बंद रहेगा ये अब देखने वाली बात होगी। ये साल आपको पता है कि ये साल आपका बिल्कुल ख़त्म है, इस साल आपको कोई भी एग्ज़ाम जो है HPRCA के ओर से देखने को नहीं मिलेंगे। तो आपको क्या लगता है कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो है हिमाचल में होना चाहिए? यदि होना चाहिए तो कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताइए, अपने व्यूज़ रखिए। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। फर्दर कोई अपडेट आती है तो वो भी हम आपके साथ साझा करेंगे। आज की वीडियो के लिए इतना ही, धन्यवाद।